नोट्स से चैप्टर नहीं पढ़ा करते। बहुत से लोग नोट्स लेके चैप्टर पढ़ते हैं। Notes class 10 science ये कुछ ऐसा टॉपिक है इसके लिए आप पूरे साल भर यूट्यूब पे सर्च करोगे sir chapter first chemical reactions and equation best note, chapter second chapter third है। नोट्स के रिगार्डिंग कुछ बातें शेयर करना चाहूंगा, साथ में आपको सारे चैप्टर्स के do not worry, मुझे पता आप नोट्स को डाउनलोड करने आए हो वो भी देके जाऊंगा, बेस्ट देके जाऊंगा। और बेस्ट क्यों है ये भी बताऊंगा आज होकर देखा जाए। बी फास्ट एवरीवन। नोट्स क्यों होते हैं? मान लिया जाए कि आप example chapter first chemical reactions and equation पढ़ रहे थे जून के मंथ में, मान लो आपने जून के मंथ में चैप्टर किया, आपको बहुत अच्छे से आया, आपने सारे क्वेश्चन सॉल्व किए, डन है क्या, ठीक है। उसके बाद आपने मान लो चैप्टर फाइव पढ़ लिया आपका ये जुलाई के मंथ में, ठीक है। अब आपने क्या देखा, जुलाई के मंथ में आपके पीरियोडिक टेस्ट होने वाले हैं, उसमें चैप्टर फर्स्ट भी आ रहा है। अब जो गलती मैं करता था कि जब मैं पढ़ रहा हूं ना तो मुझे आ रहा अच्छे से आ रहा है, तो मैं उसे कहीं भी नोट कुछ भी नहीं करता था। अब मुझे जुलाई के मंथ में फिर से चैप्टर वन पढ़ना है, तो मैं गधों की तरह, सॉरी टू से यार, मैं वैसे ही ना पूरा चैप्टर फिर से पढ़ता था और बार बार जो टॉपिक मुझे आते थे उसको पढ़ पढ़ के टाइम वेस्ट करता था, क्योंकि जो जितना डिमांड रखता है आपको उतना ही पढ़ना पड़ेगा। तो उस समय जब मुझे रिवीजन करना था तो मैं फिर से लेक्चर देख रहा था, और बाद में सेम मान लो चैप्टर फाइव पढ़ना है, आप फिर से रिवीजन करने के लिए आप लेक्चर देख रहे हो। That is not possible. आप रिवीजन के लिए लेक्चर नहीं देख सकते हो, आपके पास कुछ ऐसा होना चाहिए जहां से आप की पॉइंट को रिवाइज कर लो, and that is called notes है। अब पहला क्वेश्चन सर, नोट्स अपने होने चाहिए या किसी और के? आंसर है अपने। अपने कैसे? मान लो कि आप चैप्टर फर्स्ट पढ़ रहे हो, आपको पता लग गया, उसके बाद अगर आप किसी नोट्स को ले भी रहे हो ना, उस नोट्स को अपने अकॉर्डिंग चेंज करो। एडिटिंग आती है ना, कैसे करना है आपको पता है। एग्जाम्पल जैसे मैंने बोला, जैसे मान लो क्या, अरे जल्दी बोलो, बोलो अरे वी ने कैप पहन रखा है, बोलो अरे वी ने कैप पहन रखा है, ये संतोष सर का जुगाड़ है। अरे वी ने कैप पहन रखा है, अरे से क्या होता है आर्टरीज, वी से आपका वीन्स और सी से कैपिलरीज है, ये आपके ब्लड वेसल्स है। चलो एक क्वेश्चन पूछता हूं, इनमें से कौन सा आपका आर्टरीज और वीन्स को जोड़ने का काम करेगा? Let me in the comment section. तो अब ये जुगाड़ ना आपने अपने नोट्स के कहीं साइड में ना ऐसे ऐसे बॉक्स करके लिखा हुआ है, ये आपको एग्जाम टाइम में रिवाइज करना है। इसे बोलते हैं अपने हिसाब से एडिट करना। आप जुगाड़ से कुछ आपने ट्रिक बना रखी है। एग्जाम्पल मैंने क्या बोला, जल्दी बोलो जल्दी बोलो, मैंने बोला आपका ना क ह अज को, तो इनका चार्ज क्या होता है, प्लस का वन है। तो ये सब ना आपको एग्जाम टाइम में रिवाइज करने के लिए जो नोट्स है, आप नोट्स ऐसे लो जो एनसीईआरटी ओरिएंटेड है। एनसीईआरटी ओरिएंटेड मतलब क्या है, आजकल क्या होता है ना, हर कोई अपने नोट्स दे रहा है और ऐसे में वो एक टैग ले रहा है कि मैं दुनिया का बेस्ट नोट्स बना रहा हूं। नहीं बच्चा, आपको एनसीईआरटी पढ़नी है ना तो एनसीईआरटी के नोट्स को करो। और ऐसा काम दिल्ली के गवर्नमेंट पे किया जा रहा है। दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल में जितने भी स्कूल्स है ना, वहां फ्री ऑफ कॉस्ट एक बुक को इशू की जाती है।
That is called supporting material. और मैं वो लगातार देख रहा हूं, बहुत बेस्ट है, एनसीईआरटी ओरिएंटेड है। मैं आपको पूरी बुक देख के नहीं जाऊंगा, क्योंकि वहां पर आपके चैप्टर्स जो मान लो के 15 थे, अब आपके 13 चैप्टर्स आ रहे हैं, तो जो 13 चैप्टर्स हैं, 13 के 13 चैप्टर्स को मैं अलग-अलग पीडीएफ देके जा रहा हूं। नीचे आप जाओगे ना इस वीडियो में, डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, मैं एक पीडीएफ दूंगा, उस पीडीएफ में आपके सारे चैप्टर के नोट्स हैं। और जब आप चैप्टर सेकंड पढ़ रहे थे उसको रिवाइज करने आओ ना, देखो जब आप कोई चैप्टर पढ़ रहे हो, मान लो आप यूट्यूब से चैप्टर सेकंड पढ़ रहे हो, तो आप सब कुछ नोट मत करो, आप क्या करो, आप उसे पढ़ लो। डन है क्या? उसको रिवाइज करना है, आप जो नोट्स मैं दे रहा हूं उसका प्रिंट आउट निकाल लो और बस उसको चेंज करो, हाईलाइट करो, अच्छा एसिड ब्लू लिटमस को रेड करेगा, उसी को हाईलाइट, आपका टाइम बच जाएगा, क्योंकि आपके जो नोट्स है वो एनसीईआरटी ओरिएंटेड है। और आपको अगर जब सीबीएसई में आप एग्जाम लिखोगे ना और एनसीईआरटी के की पॉइंट को लिख रहे हो, तो आपको कहीं ना कहीं बच्चा बहुत फायदा होता है, आपको यहां पर मार्क्स बढ़ने के चांस ज्यादा हो जाते हैं। तो ऐसे सारे चैप्टर्स के बच्चा मैं यहां पर नोट्स अपलोड करने जा रहा हूं। पूरे साल भर वीडियो की तलाश मत करना, ये वीडियो को सेव कर लो और जो नोट्स को एक बार डाउनलोड करो, हो सके तो प्रिंट आउट निकाल के पढ़ाई स्टार्ट करो। और मैं फिर से बोल रहा हूं, नोट्स से चैप्टर नहीं पढ़ा करते, बहुत से लोग नोट्स लेके चैप्टर पढ़ते हैं, पढ़ भी लोगे नॉलेज मिलेगी नहीं बेटा। आपने करना क्या है, आप चैप्टर को पढ़ लो, करना आपको याद होगा इससे जस्ट पहले मैंने आपका एक लेक्चर अपलोड किया था जहां सारे चैप्टर को कैसे करना है, सारे चैप्टर्स के मैं वीडियो लेक्चर्स दे के गया था। अगर आपने वीडियो नहीं देखी मैं आपको कमेंट में पिन कर दूंगा, वहां से आप सिलेबस करो। मान लो वो वीडियो देखी आपने, मान लो आपने देखा चैप्टर 13 है, आपने संतोष का वो लेक्चर देख लिया, उसके बाद आप आ गए नोट्स में और नोट्स को रिवाइज कर लिया। ये तरीका है, ऐसा एक बार कर लोगे ना आपकी एनसीईआरटी खत्म हो जाएगी। आप लेक्चर करते जाओ, नोट्स यहां से करो, उसके बाद मैं क्वेश्चन की सीरीज लेके आने वाला हूं इसी प्लेटफॉर्म के अंदर। तो मेक श्योर कि आप मेरे साथ रहो पूरे साल भर, आपका सारा साइंस का साइंस छोड़ो, मैं बाकी सब्जेक्ट्स को भी लेके आने वाला हूं। आप मुझे बताओ आपको कौन से सब्जेक्ट्स में हेल्प चाहिए, जितने कमेंट करोगे ना वो जो कॉमन टॉपिक होगा मैं उसको लेके आऊंगा। तो यहां से आपको नोट्स मिल जाएंगे। साथ में बच्चा मैं फिर से बोलूंगा, चैप्टर पढ़ना, उसके बाद नोट्स को अप्लाई करना। नोट्स से चैप्टर मत पढ़ना, नोट्स आपके खुद होने चाहिए, किसी और के अगर एनसीईआरटी ओरिएंटेड है तो वहां पर ना बच्चा उसको एडिट करो। और ये जो नोट्स यार एक बार क्लैपिंग करना, डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन जो दिल्ली गवर्नमेंट के स्कूल है उन्होंने प्रिपेयर किया, बहुत अच्छे टीचर ने, और ये सर्कुलेट होना चाहिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप सब तक पहुंचेगा। आप भी दुनिया को शेयर करो ताकि वो भी इसका यूज कर सके। डर मिलके काम करेंगे और बनाएंगे अपनी ABK-SSJ को फैमिली को और स्ट्रॉन्ग। डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो लिंक मिल जाएगी, साथ में जाके देखना, चैप्टर कर लो, नोट्स मिल जाएंगे। और अगर ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, आपके कुछ काम की होगी, लाइक कर देना। और नेक्स्ट लेक्चर क्या चाहते हो मुझे जरूर बताओ। साथ में टेलीग्राम का चैनल भी ज्वाइन कर लो ताकि आप सब भी पूरे साल भर मुझसे कनेक्टेड रह सको। जाते जाते मिलके बोलेंगे अच्छे बच्चे कैसे, आवाज बिल्कुल नहीं आ रही। ABK-SSJ rocks.